महाराष्ट्र में राज्यसभा की 6 सीटों के लिए शिवसेना और बीजेपी के बीच मुकाबला सुनिश्चित हो गया है। चुनाव मैदान में उतरे 7 उम्मीदवारों में से किसी ने भी शुक्रवार को अपना नामांकन वापस नहीं लिया। इससे 2 दशक के बाद प्रदेश में राज्यसभा के लिए चुनाव की नौबत आई है। इनमें 4 उम्मीदवार सत्तारूढ़ महाविकास अघाड़ी और 3 उम्मीदवार बीजेपी से हैं। महाराष्ट्र में इससे पहले 1998 में राज्यसभा चुनाव के लिए मतदान हुआ था, तब सत्तारूढ़ कांग्रेस के उम्मीदवार राम प्रधान चुनाव हार गए थे। इस बार इमरान प्रतापगढ़ी कांग्रेस के उम्मीदवार हैं, जिन्हें महाराष्ट्र पर थोपे जाने से प्रदेश कांग्रेस के नेता बेहद नाराज हैं। ऐसे में आशंका ये है कि क्या राज्यसभा के लिए मतदान के साथ ही महाराष्ट्र में 24 साल पुराना इतिहास फिर से दोहराया जाएगा। पहले गुप्त मतदान होता था, लेकिन अब राज्यसभा चुनाव के नियम बदल गए हैं। इसलिए साल 1998 में गुप्त मतदान प्रणाली के अनुसार चुनाव हुआ था, जबकि इस बार मतदाताओं को अपनी मत पेटिका में डालने से पहले पार्टी सचेतक को दिखाना होगा। ऐसा नहीं करने पर इसे अनुशासनहीनता माना जाएगा और पार्टी विधायक के खिलाफ कार्रवाई कर सकती है, लेकिन विधायक की सदस्यता बरकरार रहेगी। इसलिए इस बार क्रॉस वोटिंग की संभावना ही नहीं। लेकिन अगर कोई विधायक मतदान के दौरान गैर हाजिर रहता है तब खेल हो सकता है। 10 जून को होने वाले राज्यसभा चुनाव में इस बार शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी की महाविकास अघाड़ी के 4 और बीजेपी के 3 उम्मीदवार मैदान में हैं। बीजेपी ने केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, अनिल बोंडे और पूर्व सांसद धनंजय महाडिक को चुनाव मैदान में उतारा है। शिवसेना ने संजय राउत और संजय पवार को प्रत्याशी बनाया है। एनसीपी ने प्रफुल्ल पटेल को टिकट दिया है, जबकि कांग्रेस ने इमरान प्रतापगढ़ी को मैदान में उतारा है। छठी सीट पर मुकाबला बीजेपी के महादिक और शिवसेना के संजय पवार के बीच है। शुक्रवार को नामांकन वापसी की समय सीमा खत्म होने से पहले महाविकास अघाड़ी के 3 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल ने बीजेपी के वरिष्ठ नेता देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात कर अनुरोध किया कि उनकी पार्टी अपने तीसरे उम्मीदवार को वापस ले ले। इसके एवज में बीजेपी इस महीने के अंत में होने वाले द्विवार्षिक विधान परिषद चुनावों में एक अतिरिक्त सीट ले सकती है। फडणवीस ने एमवीए को हूबहू जवाबी प्रस्ताव दिया है। वहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा, हमारी अपनी गणना है, यही वजह है कि हमने तीसरे उम्मीदवार को मैदान में उतारा है। अगर एमवीए मतदान से बचना चाहता है तो उसे अपना एक उम्मीदवार वापस ले लेना चाहिए। Video desk, amarujala.com।
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।